Now we will see how we can teach our kids under the leadership skills, money management, passion and motivation, and prioritizing tasks. देखिए, शुरू से बच्चों को Money management सिखाएं। सिर्फ Money management अकेला जो है वो हमारा रिसोर्स नहीं है, बल्कि जितने भी रिसोर्सेज हमारे इर्द गिर्द हैं उनका भी ध्यान करना है। लेकिन सारी वैल्यूज़ एक तरफ और Money management एक तरफ, वो इसलिए कि सारी दुनिया आप अच्छी तरह समझते हैं कि इसी के गिर्द घूमती है और मनी से ही आप दूसरे रिसोर्सेज भी जनरेट करते हैं। तो बच्चे को इस बात की कदर होनी चाहिए कि पैसा कैसे खर्चना है और ये किस तरह मुश्किल से कमाया जाता है और ये कि उसको क्यों बचा के रखना होता है और कहाँ पर इसका खर्च करना ज़रूरी है। तो ये जो स्किल्स हैं बचपन से ही थोड़े बहुत पैसे दे के बच्चे को समझाया जाएगा कि वो कब तक उनको खर्च करेगा और किस तरह से उसको मैनेज करेगा। अगर आज उसने ज़्यादा खर्च किए हैं तो अगले दिन वो कम करेगा, और फिर ये कि उसने अगर उसमें से कुछ चीज़ें ख़रीदनी हैं तो उन चॉइसेस को वो कैसे प्रायोरिटाइज़ करे। फिर हम देखते हैं कि open their bank account at an early age. तो हमारे जो रिसर्चर्स हैं और जो हमारे ऑथर्स हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, वो हमें सजेस्ट करते हैं कि बच्चों का कोई ना कोई अकाउंट जो है वो बचपन से होना चाहिए। अगर बैंक अकाउंट नहीं है तो कहीं और उनको इस तरह से यकीन हो कि वहाँ से वो अपनी मर्ज़ी से अपने पॉकेट मनी जो है वो जनरेट कर सकते हैं। Then help them to make good decisions about spending of money. शुरू में आप ही उनकी मदद करेंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो उन जहाँ पे उनको अपना पैसा खर्च करना है, अपने खेलने की चीज़ों पे, अपने खाने की चीज़ों पे, या उनको दूसरों की मदद के लिए खर्च करना है। तो सारे पहलुओं को साथ साथ लेके चला जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि उनकी जो जो इनकम है या आमदनी है या उनके पास जो रेस्ट्रिक्शंस हैं, जहाँ उनकी लिमिट है, उससे ज़्यादा वो आगे नहीं जा सकते और उसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। The lesson about the value of money. देखिए, जब उसको पता होगा कि मैंने कौन सी ऑप्शन जो है उसको बेहतर तौर पे ऑप्ट करना है अपना पैसा खर्च करने के लिए, तो फिर उसको पैसे की वैल्यू का भी अंदाज़ा होगा। फिर हम समझते हैं कि जब आप Money management की बात करते हैं तो रिसोर्सेस भी उनको मैनेज करना सिखाएं जो ऑलरेडी घर के अंदर मौजूद हैं। खाने पीने की चीज़ें हैं, आप घर का जो जो फर्नीचर है या घर के जो इक्विपमेंट हैं, सारे हर तरह की चीज़ें जो हैं कि वो उनको ज़ाया नहीं करें। और सस्टेनेबिलिटी का लेसन इसी के अंदर मौजूद है, यहीं से हमें उनको सस्टेनेबिलिटी की तरफ भी लेके जाना है। Then the one need we need in our young leaders is passion. That is one of the qualities that cause people to accept another's leadership.
देखिए, लीडरशिप का मतलब ये हरगिज़ नहीं कि आप सबसे आगे बढ़ जाएंगे, आप सबसे अच्छे हैं और दूसरों की ना कोई हैसियत है और ना आप उनको एक्सेप्ट करेंगे। हम यही समझा रहे हैं कि आगे बढ़ने वाले इंसान वो हैं जो जितना ज़्यादा दूसरों को सपोर्ट करते हैं, इनकरेज करते हैं, रीइंफोर्स करते हैं, उनको जगह देते हैं, स्पेस देते हैं, वही अच्छे लीडर्स हैं। तो हमें उनको ये बताना है कि वो दूसरे लोगों को और उनकी लीडरशिप को और उनकी खूबियों को भी एक्सेप्ट करें। And then there are five traits that make passionate workers और लीडर्स। They are focused. जो एक्टिविटी बच्चे करना चाहें उनकी तरबियत की जाए कि एक वक्त में एक एक्टिविटी वो फोकस होके करें। देखिए, मुझे फोकस से याद आता है कि अमूमन बच्चों को जब खाना दिया जाता है तो साथ ही उनको कार्टून लगा के दे दिए जाते हैं। अब ना वो कार्टून पे फोकस कर रहे हैं ना वो खाने पे। लेकिन हमारे माहिर नफ्सियात ये कहते हैं कि अगर आप किसी भी चीज़ को खाने के साथ अटैच कर देंगे, जैसे पावलोव की थ्योरी आप जानते हैं, बड़ी मशहूर थ्योरी है, तो जब आप उसको एसोसिएट कर देंगे वो चीज़ उसके लिए बहुत प्लेजेंट और बहुत ज़बरदस्त और अच्छी हो जाएगी और उसके जहन पे नक्श हो जाएगी। तो अगर हम कार्टून के साथ खाना दे रहे हैं तो हम कार्टून बच्चों के लिए दुनिया की अहम तरीन चीज़ बना रहे हैं, जो कि वाक़ियतन नहीं, क्योंकि उनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। तो हमें ये देखना है कि हमने अपने बच्चे के फोकस को खाने के वक्त खाने पे रखना है। They are stubborn. अब स्टबर्न का मतलब यह है कि जब वो कुछ फैसला कर लेते हैं तो फिर उसको हिम्मत से करते हैं, उसको छोड़ते नहीं हैं। कुछ भी काम करने को उनको बताइए कि अगर आपने ये चैलेंज लिया है कि आप दो घंटे में या एक घंटे में होमवर्क ख़त्म करेंगे, या आपने ये चैलेंज लिया है कि आप घर के कमरे की सफाई करेंगे, या आपने ये चैलेंज लिया है कि आप अपने दोस्त की अयादत करने वाले जाना जाना चाहते हैं, तो आपको जाना है हर सूरत, आपको इससे हारना नहीं है। And then they are savvy, मतलब उन होगा ये कि वो आ, अपने वसाइल को बचाने की कोशिश करेंगे और ज़्यादा एफर्ट जो है वो करेंगे ताकि उनकी इफ़ेक्टिवनेस उनकी कार्रवाइयों की जो है वो बेहतर हो। They are competitive. देखिए, छोटा मोटा कंपटीशन इसलिए ज़रूरी है ताकि उनमें आगे बढ़ने का एक मोटिवेशन मुसलसल पैदा होता रहे। लेकिन कभी ऐसा कंपटीशन बच्चों में मत डालें जो उनको दूसरों को पीछे रखने या दूसरों को दूसरों से नफरत करने पर मजबूर कर दे। And then they are steadfast, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, उनको अपनी मेहनत के साथ और हार्ड वर्क के साथ अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने का आदी बनाएं, क्योंकि आने वाली ज़िंदगी में कोई चीज़ स्ट्रगल के बगैर नहीं होती। और they need to set priorities. अगर वो आ, जान जाएं कि सबसे ज़्यादा अहम क्या है, तो वो जो हम बात कर रहे थे डिसीजन मेकिंग की, वो भी उनके लिए आसान हो जाएगा और फिर वो उस पैशन के साथ काम कर सकेंगे जो उनके लिए एक बड़ा मोटिवेशन साबित होगा और जो अचीवमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है।